Simplification of an algebraic expression. जैसे कि ये एक Algebraic Expression लिखा हुआ है, इसमें हमारे पास x और y वेरिएबल्स हैं और मतलब जैसा ये टू जो कांस्टेंट है जो y वेरिएबल से मल्टीप्लाई हो रहा है, ये इस वक्त कोफिशिएंट के तौर पर यूज़ हो रहा है। ठीक है, हमने इसे Simplify करना है, मतलब कि इसमें जो ये ग्रुप्स बने हुए हैं इन्हें एक तो ख़त्म करना है और फिर इनमें जो like terms हैं उन्हें इकट्ठे करना है और फिर जो Algebraic Expression है उसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। स्टैंडर्ड फॉर्म में जो Algebraic Expression होता है उसकी जो फर्स्ट टर्म है या जो लीडिंग टर्म है, ठीक है, वो सबसे पहले आएगी, मतलब हायर एक्सपोनेंट वाली टर्म सबसे पहले आएगी। ठीक है, फिर उससे जो कम पावर वाली है टर्म वो आएगी और ऐसा डिक्रीज होते होते हम इसे अरेंज करेंगे। तो देखें यहाँ पे distributive property को हम यूज़ करेंगे जो कि मल्टीप्लिकेशन की है ओवर सब्ट्रैक्शन कह सकते हैं हम। ये x इस x से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, फिर ये x जो है वो इस y से होगा, लेकिन चूंकि ये पॉजिटिव x है, जब ये नेगेटिव y से मल्टीप्लाई होगा तो नेगेटिव आएगा साइन, x और y आ जाएगा। इसी तरीके से अब ये नेगेटिव का टू वाई x से मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर हम नेगेटिव साइन एक तो लिखेंगे चूँकि जो x है वो पॉजिटिव साइन के साथ है, और ये इस तरीके से, ठीक है। और फिर इसी तरह ये नेगेटिव का टू वाई जो है वो पॉजिटिव के y से मल्टीप्लाई होगा, तो फिर माइनस का साइन आएगा, टू वाई और मल्टीप्लाई बाय y आ रहा है। जबकि ये जो टर्म है plus two times of x y variable का प्रोडक्ट, ये एज इट इज़ रहेगी। अब देखें इसमें लॉ ऑफ अगर एक्सपोनेंट लगाया जाए, जैसे हम जानते हैं कि टू को टू से अगर मल्टीप्लाई किया जाए तो ये स्क्वायर के बराबर होगा टू के। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि इनकी बेसिस सेम है और पावर ऐड हो जाएंगी, यानी वन और वन ऐड होके टू हो जाएगा। माइनस, देखें अब या चलें इसको हम और पहले Simplify कर लेते हैं कि ये एक्स वाई जो like terms उनको इकट्ठा लिखते हैं, माइनस टू वाई एक्स लिखें या एक्स वाई लिखें। हम जानते हैं कि जो क्यूमुलेटिव लॉ है अंडर मल्टीप्लिकेशन वो होल्ड करता है रियल नंबर्स में, ठीक है। माइनस टू वाई और वाई बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगी और प्लस टू एक्स वाई आ जाएगा। अब इन टर्म्स को एक मतलब लिखते हैं हम साथ साथ। यहाँ पे आएगा x square minus x y minus two x y plus two x y, और ये टर्म हम लास्ट में लिख लेते हैं माइनस टू वाई स्क्वायर। ठीक है, अब आप देखें कि ये दोनों जो टर्म्स हैं like terms हैं, ये पॉजिटिव साइन के साथ है, ये नेगेटिव साइन के साथ है, जो कि आपस में कैंसिल हो जाएंगी और हमारे पास एक्स वेरिएबल के लिहाज से जो फर्स्ट टर्म आ रही है, लीडिंग टर्म आ रही है, वो एक्स स्क्वायर है, फिर माइनस या नेगेटिव ऑफ एक्स वाई है और फिर negative of two times of y square या y raise to the power two है। तो इस तरीके से हमने इस जो Algebraic Expression था उसे Simplify किया और हमने देखा कि इसमें कितनी टर्म्स हैं, इसमें थ्री टर्म्स हैं और ये एक जो है वो ट्राइनोमियल है, मतलब पॉलिनोमियल की वो टाइप जिसमें थ्री टर्म्स हों उसे हम ट्राइनोमियल कहते हैं। और इसकी डिग्री अगर देखी जाए तो इसकी डिग्री टू है, क्योंकि इसमें जो हाईएस्ट एक्सपोनेंट है वो टू ही बन रही है। इस टर्म में भी टू बन रही है, यहाँ भी अगर आप वेरिएबल्स की पावर कंबाइन करें टू बनती है और फर्स्ट टर्म में भी टू बनती है, तो इसलिए हम कहेंगे कि इसकी डिग्री जो है वो टू है, यानी ये एक क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल है।